हलो फ्रेंद्स वेलकम टू हापी टाइम्स विद केट जोन आज हम आपके लिए दो बहुत मज़ेदार सेक्शन लेकर आए हैं पहले सेक्शन में हम टिशू पेपर्स के साथ एक मैजिक बेस्ट अक्टिविटी करने वाले हैं यह देखिए उसमें क्योंकि आज ज़्मनश्मी का जो ओकेशन है पर्व है वो बहुत जल्द ही आने वाला है तो आज इस अक्टिविटी में हम श्री कृष्ण की बासूरी बनाएंगे उनको फ्लावर्स बहुत प्यारे थे फ्लावर्स बनाएंगे और सब के अंदर जो एक लविंग हार्ट है वो टिशू पेपर अक्टि है इसके लिए हमें रिक्वाइड रहेगा एक बहुत अच्छी क्वालिटी का टिशू पेपर रोल जिसमें पर्फोरेशन जहां पर भी होंगी हम हां से अपनी शीट इस तरीके से निकाल लेंगे अब हमें क्या करना है हर शीट को पहले फोल करके इस तरीके से तयार कर लेन आज तो ये देखिए मैंने ये इस पे फ्लावर ड्रॉ करे और ग्रीन कलर से लीव्स ड्रॉ करी जब इसको ऐसे रखा तो इसके उपर भी मैंने फ्लावर्स ड्रॉ कर लिए अब मैं आपको दिखाती हूँ बासुरी मैंने बासुरी भी बना के रखी है ये देखिए ये मैं बासूरी बनाई श्री कृष्ण की और इस पेपर को फोल करके उसी प्लेस पे एक बार और मारकर से बासूरी बना दी अब आपको मैं थर्ड वाला शो करना चाहती हूं प्यारा सा हाट बनाया जिसके उपर क्राउन भी दिखाया है और उपर जब बनाया तो क्राउन नहीं दि खेलेंगे जैसे की अब मैं कलर करती जाओंगी और कलर करके कैसा होगा वो मैं आपको अभी दिखाती हूं अब ये देखिए मैंने रेड कलर मारकर से रेड कलर करा और ग्रीन कलर से मैंने लीव्स को ग्रीन कर दिया और जब इसको मैं फोल करके दिखाओंगी तो मैंने उप उपर नहीं करा है अब आता है नेक्स वाला टिशू पेपर इसमें मैंने रेड और ग्रीन को यूज करके बासुरी में कलर करा और यहां पे लिखा जै श्री कृष्ण और जो इसकी उपर वाली साइड थी उस पे कलर नहीं करा ये भी मैंने साइड में रख दिया अब ये जो ह को ही मारकर यूज करें है जो वाटर में कलर नहीं छोडते अब मैंने अपनी किचन से एक ये स्कॉयर डिश ली इसमें वाटर फिल करा और ये जो है अब टिशू पेपर अक्टिविटी को जो हम मैजिक टिशू पेपर अक्टिविटी कहते हैं वो अब आपको दिखाऊंग जब हम धीरे से ये टिशू पेपर इसमें प्लेस करेंगे तो ये कैसा लगने वाला है ये देखिए आगे आना ब्यूटिफुल इफेक्ट वाव अब सेकेंड हमने बनाई थी श्री कृष्ण की बासूरी अब देखिए ये कितनी खूपसूरत होने वाली है बासूरी वान अब जो हमने अपना खूपसूरत सा रेड हार्ट बनाया है उसको एक बार मैजिक करते हैं वान टू थी या ही इस दिस हार्टी से लाव एवरीबान लाव एवरीबान लाव एवरीबान इसके बार पेपर ग्लास को इनवर्ट करके एक होल बनाएंगे बड़ा होल नहीं करना आप बलून लेके स्ट्रेच करो और फिर एक एंड पर नौट लगा दीजिए घुमा कर बलून को दूसरी साइट से कट कर दीजिए ताकि वो ग्लास की बैक साइट पे आप आए ये द और अपने ग्लास के ओपर इसको कवर कर देंगे ये हमने इसको ऐसे पकड़ लिया और सारे जो हमारे पेपर बॉल्स हैं वो इसमें भर दिये आप चाहो तो पार्टी के लिए चार ऐसे पहले बना के रख सकते हैं और अब हम ये गेम खेलेंगे कि वैन वी से वन टू तू तो इसके पापर में से ज़ादा पेपर बॉल्स पॉप हुए 1-2-3 1-2-3 1-2-3 1-2-3 So I hope you enjoyed this video आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम लाइक और शेयर करिए Goodbye